वर्ष दोहजार सोलह में जी इएम यानि गवर्णन्ट ए माकेट प्लेस की शुरुआत कर भारत सरकार ने एक ऐसे सरकारी ए बाजार का गठन किया जहां से विभिन सरकारी विभागों द्वारा सामान्य उपियोग के सामानों और सेवाओं की ऑनलाइन खरीद की जा सके इस इबाजार में छोटे से छोटे दुकानदार अपने उत्पादों को सरकार को बीच सकते हैं और आज लगभग 60 लाख विक्रेता जी इएम पोटल पर पंजिक्रत होकर अब तक 2 लाख करोड रुपे से ज्यादा का सामान या सेवाओं प्रदान कर चुके हैं जेम पोटल ने दूर दराज के छोटे दुकानदार या रेडी पट्री वालों को भी ये अउसर दिया है कि वो सरकार को सीधे अपना प्रोड़क्त बेच सकें पंचायत शासन का तीसरा एवं महत्वपूर्ण स्तर है वर्ष 2014 के बाद से पंचायतों को हस्तांतरित धनराशी में तीन गुना से अधिक व्रिद्धी हुई है इसके प्रबंधन के लिए वर्ष 2020 में ई-ग्राम स्वराज पोटल की उत्पत्ती हुई इग्राम स्वराज यानी सिंप्लिफाइड वर्ष एकाउंटिंग एप्लिकेशन पोर पंचायती राज ये भविश में ग्राम पंचायत के अलग अलग कामों का लेखा जोखा रखने वाला सिंगल प्लेटफॉर्म बनेगा पिछले साल पंचायती राज मंत्रा ने भारत सरकार ने सतत विकास लक्षों यानी LSDG की रूप रेखा के अंतरगत पंचायतों को LSDG आधारित संकल्ब लेने के लिए प्रेरित किया गया इस संकल्ब प्राप्ति के लिए सेवाओं या वस्तूओं की खरीद की प्रक्रिया को सरल बनाना आवश्चक था इसलिए पंचायती राज मंत्राले ने E. ग्रामस्वराज और GEM यानी Government E. Marketplace के बीच ये इंटरफेस तयार किया है GEM पर पंजी करण कर पंचायतें गुणवत्ता पूर्ण वस्तूओं एवं सेवाएं प्राप्त कर सकती है साथ ही गाओं के छोटे विक्रेता इस अभूतपूर्व अवसर का लाब उठा कर अपनी आमदनी में व्रिधी कर सकती है आईए साथ मिलकर हम सब द्वारा देखे गए डिजिटल इंडिया के सपने को और सुद्रण करें क्योंकि सशक्त पंचायतों से ही होगा सशक्त भारत का निर्माद